देश में साइबर ठगी का जाल फैलता जा रहा है। हर दिन कोई नो कोई मामला सामने आ रहा है। ऐसे में सबकी चिंता एक ही है कि कैसे इन साइबर अपराथियों से निप्टा जाए। सूचना तकनीक और डिजिटल एकोनोमिक के फैलते जाल के साइड इफेक्ट के रूप में फ्रॉड कॉल्स के मामले लगातार बट रहे हैं। साइबर फ्रॉड लोगों से पैसे ठगने के लिए तरह तरह की तिकडम आजमा रहे हैं। ऐसे में अंजान कॉल, SMS और लालच देने वाली चीजों से सतर्कता जरूरी है। लेगन अगर किसी के साथ फ्रॉड हो जाए तो तुरंत कुछ कदम उठाने से फ्रॉड में गवाई गई रकम आपको वापस मिल सकती है। एक्सपर्ट की माने तो इस मामले में आप फ्रॉड में गवाया गया 90% पैसा केवल 10 दिनों में पा सकते हैं। इसके लिए जरूरी है कि जैसे ही फ्रॉड का पता चले, पिडित ब्यक्ति को अपना खोया पैसा पाने के लिए सही कदम तुरंत उठाने चाहिए। ऐसा नहीं करने पर पैसा वापस पाने के संभावना हमेशा के लिए खत्म हो सकती है। कई बैंक अनाधिक्रित ट्रांजक्शन को लेकर बीमा पॉलिशी पेस करते हैं। इससे समय पर अपने शिकायत देने पर नुकसान का पैसा वापस मिल सकता है। यहीं नहीं बैंक ग्राहक साइबर धोकादड़ी के खिलाप बीमा पॉलिशी भी खरीच सकते हैं। RBI guideline के अनुसार तीन दिनों के अंदर अनाधिक्रित लेंदेन की जानकारी ग्राहक द्वारा बैंक को देने पर पूरे पैसे वापस मिल जाते हैं। यहीं घटना के 4-7 दिनों के बाद शिकायत करने पर ग्राहक को 25 जार रुपे तक का नुकसान जहिलना पड़ सकता है। यह भी जान लेना जरूरी है कि तैसीमा के बाद शिकायत करने पर पैसा वापस नहीं मिलता। समय से शिकायत करने पर बैंक 10 दिनों के अंदर पैसा वापस कराता।